किसानों द्वारा शहीद भगत सिंग राजगुरु वस्तुक्तेव का शहीदी दिवस मनाए गया अंबाला के शंभु टोल प्राजा धरने पर भी किसानों द्वारा शहीदी दिवस मनाए गया इस मौके पर किसानों ने भगत सिंग राजगुरु सुक्तेव की फोटो पर पुश्प अर्पित कर शधा अंजली दी किसानों द्वारा खीर का लंगर भी लगाया गया वही पंजाब से आई गतका की टीम ने भी अपने शहस्त्र विद्या का जोहर दिखाए पताते चले कि 23 मार्च 1931 को अंग्रेजी हुकूमत के बगावत के चलते भगत सिंग राजगुरु वसुख देव को फांसी दी थी आज पूरा देश उनके सहीदी दिवस के मौके पर तीनों वीर पुर्षों को याद कर रहा है इस मौके पर युवाओं ने भगत सिंग की तरह पीली पगड़ी बांद कर उनके पच्चिनों पर चलने का प्रण लिया वही किसान नेताओं ने कहा कि आज किसान भी उनके पच्चिनों पर चलते हुए काले कानूनों के खिलाफ लड़ाई लड़ रही है जिसमें अब तक तीन सो से उपर किसान शहादत दे चुके हैं महापुरुष कभी मरते नहीं उनके विचार हमेशा जिन्दा रहते हैं आज भी लाखो युवाउं उनके बताए रासे पर चलकर अन्याय के खिलाफ लड़ाई लड़ रही है किसान आंदोरन से जुड़े युवाउं ने आज प्रंड लिया है पर वो दरगी तानासाही सरकार उसने तेही माल को सिहिर भाके सिंग राजगर सुकुदेव को फांसी दे दिया इसी प्रकार ठीक वो गोरी सरकार थी अब कारी सरकार है अगर किसानों के साथ चलती चैती नहीं करेकरम आज मनाया गया है आज देश के महान सहीदों राजगरू सकदेव और भाके सिंग जी का सहीदी दिव से हैं हमने बड़े चाव से इसको मनाया है नौजवानों को पिडिया पागडिया बांध के भाके सिंग की तरह चजबा उनमें देखने को अब भी दिखता है प्रोग्राम चर रहा है बच्चे गत्तकां का प्रोग्राम दखा रही है हमारे साथ वही हालात पैदा कर दिये इन काले अंगरेजों ने जिनों ने अंगरेजों के तलवे चाटे सारी उमर उनकी सरकार आ गई है उन्हें नों हमारे लिए वही हालात पैदा कर दिये जो अंगरेजों ने पहले भारतियों के लिए किये हुए थे उनी को गलामी को काटने के लिए राजगुरू सकदेव भाग सिंग ने वा अन्या कई करांती कारियों ने बड़ी खुसी खुसी फांसी के फंदे को चूमा देश के लिए कुर्बान हो गए अब ये सरकार वही हालात प्राणा चाहती है अब भी बहुत भाग सिंग हैं बहुत राजगुरू हैं बहुत बच्चे उनके नक्षव कदमों बच जा रहे हैं सरकार यही हालात पैदा कर रहे है उनका मेकाबला हम फुछी तरह करोंगे जिननून करांती कारियों ने या case ह ब्रेकिंग न्यूज रास बसेरा आप के लिए लेकर आए हैं खास मौका वो भी हर्याना सरकार की अफॉर्डेबल हाउसिंग योजना के साथ जिसके तहत आपको मिलेगी 6 लाक रुपे तक की सुविधाओं के रूप में सबसीडी जैसे की फ्री पारकिंग, EDC, IDC फ्री, क्ल